तो nifty ने 20,000 का ऑल टाइम हाई छुआ। nifty पर यहां से भी आगे क्या करना चाहिए, क्या राइड करना चाहिए और मौके ढूंढने चाहिए या फिर किसी तरह की खतरे की घंटी है, इसी सबको एनालाइज करने के लिए आज स्पेशल शो में बने हैं। मैं हूं प्रियंका और मेरे साथ अजय का Analysis, यानी अजय हैं बताने के लिए कि यहां से nifty पे अपॉर्चुनिटीज क्या बन रही है। अजय, अगर हम सारे पीएसयू स्पेस को, Midcap, Small Cap सबको अगर कंपेयर करें, nifty तो हार्डली लो से सिर्फ सत्रह अठारह परसेंट चला है और 20,000 हम यहाँ पर अब कॉशियस हो रहे हैं हम।
जी हाँ। जी हाँ, मार्च लो से nifty करीब करीब 15-17 परसेंट चला है और इसमें ऑफकोर्स सारे व्यूअर्स को और इन्वेस्टर ट्रेडर्स को खुशी की बात है कि बीस हज़ार का आंकड़ा जो भी कहिए एक, एक पड़ाव तो है ही।
हम्म
लेकिन अगर आप देखें कि ये बीस हज़ार का मायने क्या है, यहाँ से क्या एक बड़ी गिरावट के लिए तैयार रहना चाहिए हमें, या यहाँ ये पड़ाव क्रॉस करके आगे का सफ़र चालू होगा?
हम्म
तो मेरे को लगता है कि अगर हम वैल्यूएशन की बात करें, दो बात हिस्से बाजार हमेशा डिवाइडेड रहता है, एक होता है फैक्ट्स डेटा और एक होता है सेंटिमेंट।
हम्म राइट हम्म
तो सेंटिमेंट बहुत यूफोरिक हो गया, बिल्कुल सही बात है, बट डेटा ये कहता है कि 20 टाइम वन ईयर फॉरवर्ड पे हम ट्रेड कर रहे हैं।
हम्म राइट
बीस हज़ार पे नौ सौ पिचासी रुपये का अर्निंग पर शेयर अगर nifty का अनुमानित है एक साल आगे का, तो 20 time Nifty one year forward बहुत टेरिबली एक्सपेंसिव नहीं होता है।
हम्म ओके,
और हिस्टोरिकल हमने देखा है कि हम anywhere around 21-22 time peak out होते हैं, उसके बाद हम 10 15 20 परसेंट करेक्शन का केस बन जाता है।
ठीक है,
तो क्या इस इस समय बीस हज़ार का पड़ाव क्रॉस करने के बाद वैसा केस है? तो डेटा और हिस्ट्री कहती है शायद नहीं।
हम्म
एक और पॉइंट है जो इस हाइपोथेसिस को सपोर्ट करता है, वो ये कि आपको nifty में बहुत सारे ऐसे हिस्से मिल जाएंगे।
हम्म
nifty में H D F C bank चौदह पंद्रह परसेंट वेट है, लेकिन चला नहीं है।
हम्म
इनफैक्ट साढ़े सोलह सौ के आसपास पीक आउट होके साढ़े पंद्रह सौ, पाँच सौ पंद्रह सौ पचासी के आसपास लैकलस्टर होता रहा। जब वो चला ही नहीं है तो जो हिस्सा जो चला है बाजार का, रिलायंस नहीं चला है।
हम्म
रिलायंस जियो फाइनेंशियल को अगर आप दो सौ ढाई सौ रुपये का भाव करके अलग निकाल दें तो चौबीस सौ पचास पे रिलायंस एक साल से अटका हुआ है। तो तीस चालीस परसेंट हिस्सा और भी कुछ एस बी आई को ले लीजिए आप, तो चला ही नहीं है nifty का।
राइट हम्म
तो ये ये मानना कि क्या nifty बीस हज़ार पे यूफोरिक हो गया है और एक बड़ी करेक्शन आ सकती है, इसकी प्रोबेबिलिटीज, इसके संभावनाएं कम है।
ओके,
तो इन्वेस्टर्स को करना क्या चाहिए? पहले nifty की बात करते हैं।
हम्म
nifty में डिक्लाइंस पे आपको अपने बीज, nifty बीज या इंडेक्स फंड की तरफ देखना चाहिए। अगर आप ट्रेडर हैं तो स्टॉप लॉस लगा के काम करना चाहिए। इस स्टॉप लॉस इसलिए क्योंकि यहाँ से मार्जिन ऑफ सेफ्टी बढ़ानी होगी आपको।
हम्म
एक और बात हमने सारे अपने बड़े दिग्गजों से बात की जो बार बार कहते हैं, आपको याद होगा हम और आप भी बात कर रहे थे सभी से, कि बाजार के इस फेज में अपना पोजीशन साइजिंग भी बहुत बड़ी मत रखिए।
राइट, करेक्ट,
होता क्या है, सोलह आठ सौ पे, सोलह दो सौ, सत्रह हज़ार पे तो हम एक एक दो दो लॉट ट्रेड करते हैं लॉन्ग साइड में घटे हुए बाजार में, लेकिन बड़े बाजार में हमारा उत्साह भी बढ़ जाता है और हम पाँच पाँच लॉट दस दस लॉट ट्रेड करने लगते हैं।
हम्म और हम और ज्यादा बेट्स बढ़ा देते हैं। हाँ हाँ हाँ
रिवर्स होना चाहिए। घटते हुए बाजार में जब मार्जिन ऑफ सेफ्टी अच्छी होती है तब आपको अपनी एवरेजिंग करके पोजीशन देखनी चाहिए कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या है। बढ़े हुए बाजार में पोजीशन साइजिंग का ध्यान रखें और कॉशियस के साथ काम करें, कॉशन के साथ। लेकिन ये मामला Midcap Small Cap पे कतई लागू नहीं होता है, क्योंकि बाजार इस समय दो हिस्सों में डिवाइड हो चुका है।
करेक्ट, राइट। मैं आपसे उल्टा यही पूछने वाली थी अब, क्योंकि अगर आप इस वक्त कॉशियसनेस ना को बड़ा जेनरिक देखा जा रहा है, ये कॉशियसनेस एक्चुअली होनी कहाँ चाहिए?
जी हाँ,
क्या ये Midcap Small Cap में कॉशियसनेस होनी चाहिए? एवरेज आप देखें कंपाउंडिंग इंटरेस्ट आपको रिटर्न देते हैं Midcap Small Cap अठारह अठारह बीस बीस परसेंट, उसी यूफोरिक मूवमेंट पे Midcap Small Cap S I P का आंकड़ा देखिए सिर्फ उधर ही पैसा सारा जा रहा है, लेकिन वहां
देखिए प्रियंका, एक बहुत अच्छा मैं आपको चुटकुला सुनाता हूँ क्विकली कि अगर आप मेरा सर जो है वो रेफ्रिजरेटर में रखें और आप मेरे पैर जो है वो अवन में रख दें तो मैं ऑन एवरेज तो ठीक हूँ, but actually I am a dead man.
हम्म
तो ये लॉ ऑफ एवरेजेस होता है ना, ये कई बार चीज़ को ढक देता है।
हाँ।
तो on average small cap mid cap पैंतीस पैंतालीस परसेंट मार्च लो से भाग चुका है, लेकिन उसके बाद भी जो इंडेक्स के एवरेज वैल्यूएशन है ना वो बहुत यूफोरिक नहीं दिख रहे हैं।
हम्म हम्म भाग चुके हैं। ओके,
लेकिन कुछ हिस्से बाजार के थ्री फोर एक्स हो गए, तो निवेशकों को Midcap Small Cap में उन हिस्सों से दूर रहना चाहिए जो तीन चार गुना हो चुके हैं, जहाँ मिस्ड आउट फीलिंग है, जो रोज़ आपको अपर सर्किट पे चलते हुए दिखते हैं।
राइट,
अगर आपको Midcap Small Cap में काम ही करना है तो मेरे हिसाब से बहुत सारे एनालिस्ट से हमने बात की, top mid cap fund managers कोई भी ये नहीं कह रहा कि mid cap small cap no go zone है।
हम्म ओके,
वो ये कह रहा है कि अगर आप मिड कैप्स को अप्रोच करें तो वैल्यूएशन सेंट्रिक होकर अप्रोच करिए।
राइट,
अभी बहुत सारे ऐसे मिड कैप्स हैं जो पंद्रह बीस परसेंट अर्निंग ग्रोथ के बावजूद भी चौदह पंद्रह टाइम पे हैं।
हम्म
क्यों नहीं देखना चाहिए आपको? बिल्कुल देखना चाहिए, क्योंकि उसमें डाउन साइड होगी पाँच दस पंद्रह परसेंट की।
हम्म
बट जो Midcap मार्च लो से फोर एक्स हो चुका है उसके अंदर डाउन साइड पचास परसेंट की हो सकती है।
राइट, करेक्ट।
तो इससे में बाजार को दो हिस्सों में बांटना चाहिए, लार्ज कैप सेंट्रिक होना चाहिए, और अगर आप Midcap में बहुत पसंद रखते हैं और रुचि वहीं रखते हैं, चाव आपका वहीं पे, तो इन बातों का ध्यान रखे काम करें तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि अगर आप भागे हुए चले हुए फोर फाइव एक्स वाले स्टॉक के पीछे हैं तो फिर आपको पता है आप क्या कर रहे हैं।
थोड़ा सा आइडेंटिफाई थोड़ा सा आइडेंटिफाई कर देते हैं अजय, फिर ऐसी कौन सी पॉकेट्स हैं जहाँ थोड़ा कॉशियस होना चाहिए और जहाँ वैल्यू अब भी दिख रही है। आपने ये जो बड़ी बड़ी पॉकेट्स बोली, I am sure ये इसमें पावर की बात हो रही होगी, वहाँ बहुत अच्छी मूव आ चुकी है, डिफेंस जैसे स्पेस में बहुत अच्छी मूव आ चुकी है, लेकिन और कौन सी पॉकेट्स हैं जो शायद अभी चलना शुरू हुई हैं और उनमें मूव है?
देखिए रेलवेज बहुत चल चुका है, स्ट्रक्चरल टेलविंड है सेक्टर में, बिल्कुल है, लेकिन क्या नियर टर्म में इनके फंडामेंटल और प्राइसेस दो अलग विपरीत डायरेक्शन में चले गए?
हम्म बहुत चल चुके हैं, करेक्ट, हम्म
बिल्कुल संभावना है, तो थोड़ा सा केयरफुल रहिए।
राइट, हम्म
रेलवेज डिफेंस का भी वही हाल है, इतने ज़्यादा जी ट्वेंटी की मीटिंग, सरकार की तरफ से बयान और इतना कुछ हुआ है कि लोग कैरिड हुए कि सारी सबमरीन्स का ऑर्डर आज ही मिल जाएगा इस कंपनी को और आज ही अर्निंग्स आ जाएंगी।
डबल हो गया मझगांव डॉक, राइट, करेक्ट,
भाई एक सबमरीन को दस साल बनते हैं डिलीवर होने में, एक युद्धपोत को सालों लग जाते हैं, लेकिन
करेक्ट, हाँ, सारा एग्जीक्यूशन पीरियड हम आज ही प्राइसिंग कर रहे हैं।
तो केयरफुल रहने की। पीएसयू बैंक्स देखिए आप, छोटे PSU, mid size PSU bank जहाँ पे अर्निंग ग्रोथ है, वैल्यूएशन ज़्यादा कंप्रेस कर दिए। पावर वैल्यू चेन में भी मैं बताऊंगा ऐसे बहुत सारे हिस्से हैं जो अभी भी अपने हिस्टोरिक वैल्यूएशन के आसपास ही हैं, बट अर्निंग्स उसके बहुत इंप्रूव हो गए।
श्योर,
देखिए Midcap एक सेक्टर स्पेसिफिक चीज़ नहीं है, टेक्सटाइल्स एक्सपोर्टर्स बहुत सारे, बट ध्यान ये रखिए वैल्यूएशन मंत्रा है। अगर वैल्यूएशन अपने एवरेज वैल्यूएशन के आसपास है, अर्निंग ग्रोथ बढ़िया है, तो डिक्लाइन पे बिल्कुल लीजिए।
अगर एवरेज वैल्यूएशन से आगे भाग गए आज के वैल्यूएशन पंद्रह बीस टाइम प्रीमियम हो गए, कुछ हिस्सों में प्रियंका आपको अचंभा होगा कि एक सेक्टर में एक ऐसी कंपनी हो सकती है जो अपनी लार्ज कैप पीयर से प्रीमियम पे चली गई है, लेकिन उसका साइज और प्रॉफिट उससे वन फोर्थ है।
हम्म हम्म। बताइए। और है। ओके।
तो ऐसी जगहों पे आपको केयरफुल रहना चाहिए।
ध्यान रखना पड़ेगा आपको। खैर ये बहुत अच्छी और लंबी डिस्कशन है, इसको एक फॉलोअप सीरीज में जरूर लेंगे हम कि Midcap में जहां जहां मौके होंगे, अगर गिरावट आती है तो कहां मौका है और कहां पर आपको एक्चुअली फ्रॉड थी जो क्लियर हुई है। लेकिन अभी जो नटशेल में हम बात ये करना चाह रहे थे, ये कह रहे थे कि nifty पर आपको अब भी मौका दिख सकता है यहाँ, और कुछ ऐसी पॉकेट्स में कुछ स्टॉक्स हैं हैवी वेट्स जिन पर आपको ध्यान रखना चाहिए।
बिल्कुल, nifty में बहुत सारे ऐसे अर्निंग्स होते हैं जहां बढ़िया अर्निंग्स होता है, स्टॉक्स हैं जिसमें अर्निंग्स होता है और वैल्यूएशन बहुत टेरिबली एक्सपेंसिव नहीं हुए हैं। एग्रीगेट भी एवरेज के आसपास से बीस टाइम। देखिए, डे टू डे बाजार में कोई भी डायरेक्शन बन सकता है, उसका कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रख के काम करें तो आपके चोट लगने के चांसेस कम है और कमाई के चांसेस बढ़ जाएंगे।
करेक्ट। स्टॉक पिकिंग मार्केट है क्लियरली, और आपको वही स्ट्रैटेजी रखनी होगी। तो इस पूरी कॉन्वर्सेशन में हम कोशिश यही कर रहे हैं कि ओवरऑल एक जेनरिक स्टेटमेंट कॉशियस की पूरे बाजार पर आप नहीं रखें, जहां पर वैल्यूएशन का कंफर्ट नहीं आ रहा वहां पर आपको कॉशियसनेस होनी चाहिए। शुक्रिया अजय ये सारा Analysis के लिए। उम्मीद है आप हमारी इस, इस डिस्कशन से कंक्लूड पॉजिटिवली करेंगे और हम जल्द ही आपके लिए Midcap पर भी कुछ खास डिस्कशन जरूर लाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया ये शो देखने के लिए।